हेलो फ्रेंड्स, आज की इस video में हम बात करेंगे पांच बहुत ही इंपॉर्टेंट previous year questions की जो कि बेस्ड हैं अल्फ़ाबेट सीरीज के ऊपर, और ये क्वेश्चंस मैंने लिए हैं ssc के previous year question से। अगर आप ऐसे और क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना चाहते हैं मेरे साथ तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर दीजिए ताकि आपके पास नोटिफिकेशंस रेगुलरली आते रहें। इसके अलावा हमारी ऐप है लर्निंग लूप, जहां से आप रिलेटेड कंटेंट को एक्सेस कर सकते हैं in the form of video courses. और इतना ही नहीं, हमारी वेबसाइट भी है sureshaggarwal.in, जहां पर आपको मिलता है बहुत ही amazing content at very very nominal prices. तो ज़रूर visit कीजिएगा। चलिए देखते हैं पहले क्वेश्चन को। In the following question select the related letters from the given alternatives. तो पहले और दूसरे के बीच में जो रिलेशन है वही रिलेशन आपने थर्ड और फोर्थ पोजीशन पे जो ग्रुप ऑफ अल्फाबेट्स है उसके बीच में एस्टैब्लिश करना है। तो चलिए let us understand how this works. H के बाद नेक्स्ट अल्फाबेट आई आता है, तो जी के बाद नेक्स्ट अल्फाबेट क्या आएगा बताइए। तो इसके रेफरेंस के लिए ये नीचे मैंने ए टू जेड यहाँ आपके लिए इंसर्ट किया है। Just like I comes exactly after H, similarly G के बाद आ जाता है एच। तो यानी कि हमारा जो फर्स्ट अल्फाबेट होगा यहाँ पर वो हो जाएगा एच। एम और ओ के बीच में अगर हम रिलेशन देखते हैं तो एक लेटर स्किप करके एम के बाद ओ आता है। उसी तरीके से एम के बाद अगर हम एक लेटर स्किप करें तो ओ आएगा, it is the same, तो it would be O again. P और एस के बीच में क्या रिलेशन होगा? पी और एस के बीच में <clears throat> पी और एस के बीच में दो अल्फाबेट स्किप हो रहे हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि आर से दो अल्फाबेट स्किप करके, यानी कि आर से अगर हम दो अल्फाबेट स्किप करें तो आ जाता है हमारा यू। और उसी तरीके से वाई और एफ के बीच में क्या रिलेशन है? वैसे तो हमारा आंसर हमें यहीं से पता चल जाएगा एच ओ यू। हमारे पास सिर्फ सेकेंड ऑप्शन में एच ओ यू दिखाई दे रहा है, तो यही हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो आगे बढ़ने की हमें यहाँ पर जरूरत नहीं है। Let us now look at the second question. बिल्कुल वैसा ही एक और क्वेश्चन, सेकेंड क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है। जेपीसी, जीएमजेड, इन दोनों के बीच में जो रिलेशन है वही रिलेशन आपने एस्टैब्लिश करना है पीयूवी और इसके साथ नेक्स्ट क्या आना चाहिए। तो फिर से हम एक बार रेफर करेंगे अल्फाबेट सीरीज को। So when we check with this, J हमारा है यहाँ पर और जी है हमारा यहाँ पर, तो यानी कि जे से जी हम दो अल्फाबेट पीछे आ रहे हैं, माइनस टू। तो पी से दो अल्फाबेट पीछे जाएंगे तो कहाँ पहुंचेंगे? एम के ऊपर पहुंचेंगे। तो यानी कि हमारा जो फर्स्ट अल्फाबेट यहाँ पर होगा वो एम होगा।
Then second is relation between P and M. तो अगर हम P से वापस जा रहे हैं M की तरफ तो हम दो अल्फाबेट पीछे जा रहे हैं, तो उसी तरीके से अगर हम U से दो अल्फाबेट पीछे जाते हैं तो हमारा नेक्स्ट अल्फाबेट आ जाता है R। तो M and R, यानी कि ऑप्शन वन यहाँ पर हमारा करेक्ट ऑप्शन जा रहा है। आप चाहें तो थर्ड अल्फाबेट से चेक कर सकते हैं और अगर नहीं भी करेंगे तभी भी ओके है, क्योंकि और कोई ऑप्शन नहीं है यहाँ पर जहाँ पर M और R फर्स्ट टू अल्फाबेट्स की जगह पर है। Let us look at the third question now. Here you have to see the relation between the first four set of alphabets that is given और उसके बेसिस पर आपने आइडेंटिफाई करना है कि फिफ्थ स्पॉट पर कौन सा अल्फाबेट आएगा। पहले चार के बीच में रिलेशन देखेंगे और फिर पांचवें को आइडेंटिफाई करेंगे। तो इजी करने के लिए मैंने पहले से ही स्लाइड पर ये सोल्यूशन यहाँ पार्टली डाला हुआ है। जैसे अब टी से वी की तरफ जाते हैं तो दो अल्फाबेट आप जंप करके आगे जा रहे हैं, क्योंकि आप ए बी सी डी पढ़ के देखिए। वी से दो अल्फाबेट स्किप करेंगे तो एक्स आ जाएगा, एक्स से दो अल्फाबेट स्किप करेंगे तो जेड आ जाएगा, और जेड से दो अल्फाबेट स्किप करते हैं तो क्या आ जाता है, ए बी, यानी कि बी आ जाता है। दो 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 अल्फाबेट आप स्किप कर रहे हैं। उसी तरीके से वाई से एक अल्फाबेट पीछे जाएंगे तो एक्स, एक्स से एक अल्फाबेट पीछे जाएंगे तो डब्ल्यू, डब्ल्यू से एक अल्फाबेट पीछे जाएंगे तो वी, और वी से एक अल्फाबेट पीछे जाएंगे तो यू। तो फर्स्ट अल्फाबेट यहाँ हमारा बी है, लास्ट अल्फाबेट हमारा यू है, और तो ऑप्शंस में देखिए हमें पता चल जाता है कि ऑप्शन बी हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। So that is how you go for such questions. एक और क्वेश्चन बिल्कुल इसी तरीके का, question number four, what will come in the place of question mark in the following series. तो सीरीज है N P O Q Q S T V. Refer करेंगे अल्फाबेट्स को वापस से एक बार, और इसमें हम क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं, इसमें हम ऑब्जर्व कर रहे हैं कि एन और ओ के बीच में प्लस वन, ओ और क्यू के बीच में प्लस टू, तो यहाँ पर एक अल्फाबेट जंप हुआ, यहाँ पर दो अल्फाबेट जंप हुए। क्यू और एस के बीच में, क्यू और टी के बीच में सॉरी प्लस थ्री, तो यानी कि टी से हमें कितने अल्फाबेट जंप करने हैं, वन टू थ्री, हम आएंगे एक्स के ऊपर प्लस फोर करके। तो पहला अल्फाबेट हमारा एक्स हो गया, यानी कि ऑप्शन सी और डी हमारा रूल आउट हो गया, तो पहला अल्फाबेट हमारा यहाँ पर एक्स है। दूसरा हम चेक करेंगे बिटवीन पी क्यू, तो पी से बिल्कुल ही नेक्स्ट क्यू आ जाता है, क्यू से एक जंप करेंगे तो एस आ जाता है, एस से एक जंप नहीं दो जंप करेंगे तो वी आ जाता है, और वी से जब हम तीन जंप करेंगे तो क्या आ जाएगा, जेड आ जाएगा। That means option C is the correct answer, X Z हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। Let us check with question number five, exactly similar kind of a very important previous year question, बिल्कुल ही important previous year question है, especially for the SSC exams. तो देखिए वापस से रेफर करेंगे अल्फाबेट सीरीज को, तो इससे ये पता चलता है कि अल्फाबेट सीरीज तो आपके टिप्स पे होनी चाहिए। एग्जाम में झट से ऊपर लिख दीजिए और आपका काम आसान हो जाएगा, क्योंकि आपको रिलेशन एस्टैब्लिश करना बहुत ईजी हो जाता है अगर आप अल्फाबेट सीरीज रफ में कहीं पर फटाफट से बना लेते हैं। तो W और T के बीच में क्या रिलेशन है, W से रिवर्स जा रहे हैं माइनस टू करके तो T पे जा रहे हैं। T और Q के बीच में क्या रिलेशन है, उसी तरीके से माइनस टू करेंगे तो Q पे पहुंच जाएंगे। Q और N के बीच में क्या रिलेशन है, अगेन जंप बाय टू, और N से दो जंप करेंगे तो आ जाएगा K, यानी कि हमारा जो फर्स्ट अल्फाबेट है वो K है। तो हमारी समस्या का समाधान यहीं पर हो गया, क्योंकि ऑप्शन में सिर्फ एक ही अल्फाबेट है जो कि K से स्टार्ट हो रहा है, एक ही सेट ऑफ अल्फाबेट है जो कि K से स्टार्ट हो रहा है, and option two is going to be the correct answer. फिर भी अगर आपके पास अगर टाइम है तो ही आप चेक कीजिए, अदरवाइज इतना काफी है अपना आंसर आइडेंटिफाई करने के लिए। Let's check with the next one. D से हम आगे जा रहे हैं तो G पर जा रहे हैं, सो D से हम जा रहे हैं G पर, जंपिंग फॉरवर्ड बाय टू। G से हम जाएंगे J पर, again jumping forward by two. J से हम जाएंगे M पर, again jumping forward by two. तो जंपिंग फॉरवर्ड बाय टू करेंगे तो अगला आ जाता है हमारा P। तो हमारा आंसर यहीं पर कंफर्म हो गया कि हमने जो आंसर मार्क किया था वो एकदम करेक्ट है, के पी जे यहाँ पर हमारा आंसर है। So if you find this video useful, don't forget to hit the like button, channel को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक नहीं किया है, और ऐसे ही बहुत सारी और videos मैं लेकर आती जा रही हूँ आपके लिए, जिससे कि आपकी बहुत बहुत अच्छी वाली प्रैक्टिस हो जाए, एक ही तरह के क्वेश्चंस एक ही जगह पर, और ये हेल्प करेगा आपको क्रैक करने के लिए कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम जिसमें reasoning आपके सिलेबस का पार्ट है। Thanks for watching me.